दादी नानी ने बताया सौब खाने के घरेलू उपाए नमबर एक, सौब खाने से त्वचा में चमक आती है नमबर दो, सौब खाने से खून साफ होता है नमबर तीन, सौब खाने से या दास्त बढ़ती है और खासी भी ठीक होती है नमबर चार, सौख भून कर खाने से पेट दर्द में तुरंद आराम मिलता है नमबर पाँच, कब जो होने पर आधा ग्राम गुलकंद उसमें थोड़ी सौख मिलाकर राध को सोते समय दूर के साथ लेने से आराम मिलता है नमबर चै, भोजन के बाद सौख खाने से पेट ठीक रहता है और पेट में जलन भी नहीं होती है नमबर साथ, आखों की कमजोरी दूर करने के लिए सौख के साथ मिस्री का सेवन करें नमबर आठ, दिमागी ताकत बढ़ाने के लिए बादाम, सौख और मिस्री बराबर मातरा में मिलाकर भोजन के बाद सौख साम लें नमबर नौ, अगर खांसी ज़्यादा बढ़ जाए तो सौख को अंजीर के साथ दिन में दो तीन बार लेने पर खांसी में तुरंद आराम मिलता है नमबर दस अगर खांसी के साथ ज़्यादा कप बन रहा है तो सौप को पानी में उबाल कर उसे चान लें और उस पानी को दिन में दो तीन बार पिएं नमबर ग्यारख अगर हाथ पाउं में जलन हो तो पिसी होई सौप को सक्कर के साथ लें धन्यवाद तो दोस्तों आज की मेरी ये जानकारी कैसी लगी आप लोगो कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो में लाती रहूंगी उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो के एक लाइक जरूर कर देना धन्यवाद